Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं बात करने वाला हूं एक शानदार बैंकिंग स्टॉक के बारे में जो कि प्राइवेट सेक्टर की बैंक है। लगातार निवेशकों को इसने अच्छा रिटर्न बना के दिया। कोविड के चक्कर में इसमें अच्छा खासा करेक्शन देखा गया, लेकिन अभी कमेंट्री से स्टॉक की बेहतरीन आ रही है मैनेजमेंट की तरफ से, इस वजह से इसमें अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली। आज सात जुलाई के दिन इसमें अच्छी खासी तेज़ी, लगभग नौ परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी देखी गई। तो लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक आपको अच्छा पैसा बना के दे सकता है। प्राइवेट सेक्टर की अच्छी बैंक है, लगातार न्यूज़ में बनी हुई है। बंधन बैंक का स्टॉक आपको बड़े रिटर्न देगा कमा के, यदि आप अपने पोर्टफोलियो में से लॉन्ग टर्म के लिए जगह दे रहे हैं तो बहुत अच्छा स्टॉक हो सकता है। तो बंधन बैंक के स्टॉक की प्राइवेट सेक्टर की बैंक है, लॉन्ग टर्म के लिए अपने पोर्टफोलियो में जगह दीजिए। लिस्टिंग को ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, स्टॉक बीएसई और एनएसई दोनों में ही लिस्टेड है। अच्छी खासी आज इसमें तेज़ी देखी गई, दस परसेंट से ज़्यादा की स्टॉक के अंदर आज के दिन तेज़ी देखी गई है। तो आइए देखते हैं एनएसई में आज इसमें कैसा कारोबार हुआ है। तो करीब आप देख सकते हैं साढ़े दस परसेंट तेज़ है, सैंतीस रुपये से ज़्यादा इसने आज तेज़ी दिखाई है। और एडजस्टेड जो क्लोजिंग प्राइस है वो तीन सौ चौरानवे रुपये के आसपास है। प्रीवियस क्लोज जो था वो तीन सौ छप्पन था, आज ये ओपन हुआ था तीन सौ सड़सठ पे, दिन का हाई चार सौ दो, वहीं दिन का जो लो है वो तीन सौ बासठ रुपये के आसपास है। तो स्टॉक लॉन्ग टर्म के लिए शानदार है, अपने पोर्टफोलियो में से ऐड कीजिए। कोविड के चलते अच्छा खासा स्टॉक के अंदर करेक्शन भी हो चुका है। तो आइए देखते हैं इसकी रिटर्न की प्रोफाइल किस प्रकार से इसने अपने निवेशकों को रिटर्न कमा के दिए। तो आज ये बीएसई में करीब 10.65 परसेंट तेज देखा गया। बीते एक वीक में बंधन बैंक ने जो रिटर्न कमा के दिए तेईस दशमलव सात एक परसेंट के शानदार रिटर्न दिए। वहीं एक महीने में उनसठ दशमलव छः एक परसेंट के बढ़िया रिटर्न कमा के दिए। दो हज़ार बीस में बाईस परसेंट से ज़्यादा की इसमें गिरावट देखी गई। वहीं दो एक साल के अंदर इसमें सत्ताईस दशमलव नौ परसेंट मतलब लगभग लगभग अट्ठाईस परसेंट की इसमें गिरावट देखी गई तीन साल में, एक साल के अंदर, सॉरी तीन साल और दस साल का डाटा अवेलेबल नहीं, क्योंकि स्टॉक की जो लिस्टिंग वो उतनी पुरानी है नहीं। तो आप इसे अपने पोर्टफोलियो में जगह दीजिए, लॉन्ग टर्म के लिए आपको अच्छा पैसा बना के दे सकता है। आइए देखते हैं सात जुलाई मतलब आज के दिन एनएसई पे इसमें जो क्लोजिंग देखने को मिली है वो तीन सौ चौरानवे के आसपास मिली है। वॉल्यूम जो ट्रेड हुए थे चार करोड़ अट्ठारह लाख छत्तीस हज़ार चार सौ अट्ठासी शेयर वॉल्यूम। स्टॉक की जो फेस वैल्यू हुई दस रुपये की है। बावन वीक लो एक सौ बावन रुपये का, वहीं बावन वीक हाई इसका छः सौ पचास रुपये का। तो लॉन्ग टर्म के लिए इसे ऐड कीजिए, बहुत ही जल्दी अपना ये ऑल टाइम हाई भी जल्दी ही ब्रीच कर देगा। तो ये एक प्राइवेट सेक्टर को बिलोंग करने वाली बैंक है, आपको जैसा मैंने बताया पहले ही। और मार्केट कैपिटल इसका चौवन हज़ार चार सौ उन्यासी करोड़, मतलब मार्केट कैपिटल के हिसाब से एक लार्ज कैप स्टॉक है। तो ऐड कीजिए यदि किसी भी गिरावट मिले। वैसे अच्छा खासा करेक्शन ऑलरेडी हो चुका है, अभी इसमें रैली स्टार्ट हो चुकी है। अब देखिए स्टैंड कहाँ तक होती है इसकी रैली। तो बढ़िया स्टॉक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। और एच डी एफ सी की भी इसमें अच्छी खासी होल्डिंग है। आइए इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न समझते हैं। प्रमोटर के पास साठ दशमलव नौ पाँच परसेंट की होल्डिंग है। एफ I I इसमें तेरह दशमलव जीरो पाँच परसेंट अवेलेबल, म्यूचुअल फंड की दो दशमलव सात पाँच परसेंट की होल्डिंग है। वहीं नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर सत्रह दशमलव एक छः परसेंट अवेलेबल। नॉन अदर डीआईआई के पास 6.09% की भी होल्डिंग है। वहीं स्टॉक ये प्योर मल्टीबैगर है, कोई दिक्कत की बात नहीं, अच्छा पैसा बना के दे सकता है आपको आगे आने वाले समय में। मेजोरिटी शेयर होल्डर प्रमोटर हैं, प्लस मोटर होल्डिंग नन, मतलब गिरवी रखे शेयर की कोई समस्या नहीं है। म्यूचुअल फंड की 23 स्कीमों ने 2.75% की होल्डिंग ले रखी है दोस्तों। वहीं एफआईआई की 445 स्कीमों ने 13.5% के आसपास होल्डिंग ले रखी है। प्रमोटर विथ हाईएस्ट होल्डिंग जो है बंधन बैंक होल्डिंग के पास इसके 60.95% की होल्डिंग है। हाईएस्ट पब्लिक शेयर होल्डर आप देख सकते हैं एचडीएफसी के पास 9.9% की होल्डिंग है। इंडिविजुअल इन्वेस्टर मतलब हम आप जैसे जो रिटेल निवेशक हैं 5% की ज़्यादा की होल्डिंग इनके पास भी है। तो लॉन्ग टर्म में आपको बड़ा पैसा ही आपको बना के देगा। मेरा शॉर्ट टर्म का इस स्टॉक में जो टारगेट है वो करीब पाँच सौ रुपये का शॉर्ट टर्म से मेरा मतलब 3 से 4 महीने का। वहीं मेरा लॉन्ग टर्म से इसका टारगेट सात सौ रुपये का है। आप इसे ऐड कीजिए, 1 से 1.5 साल के अंदर ये आराम से वहाँ पर पहुँच सकता है। तो लॉन्ग टर्म के लिए शानदार स्टॉक हो सकता है बैंकिंग सेक्टर के लिए।